हेलो दोस्तों तो आपका अपने यूट्यूब चैनल एडी जार्कन क्लासेस में स्वागत है और आज का जो क्लास है पेपर 3 कंप्यूटर का फुल कोर्स है एबलेबल है एडी क्लासेस एप पे पीडियाप के लिए कॉंटेक्ट कर सकते हैं वनली 149 में 7 क्लास है बहुत ही बह प्रोडक्शन अफ आल टाइप सब कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर का आपको टॉपिक नहीं बचेगा जो छुटे एक भी नहीं बचेगा सारे को कबर करने वाले हैं हम लोग करेंगे आज सुपर फास्ट रिवीजन क्योंकि अभी तक तो स्टूडिंस को यह बचा नही प्रोड के साथ सुपर फास्ट रिवीजन है तो चलिए हम लोग इंडरेक्शन अफ आल टाइप को कंप्यूटर इन हिंदी हम लोग पढ़ते हैं पीडिएप के लिए कॉंटेक्ट कर सकते हैं डबलेट फोट फोट वन मंत बचा है वन मंत की रननेती का वीडियो आप लोग मशीन है यह जैसे की इसमें क्या है अक्ष्पोड डिक्षनरी के अनुसार ये स्वचालित इलेक्ट्रोनिक मशीन है इसमें क्या होता है वाई मौनिंटर होता है झाल बेशता क्या वाई zit दूसरा data को सूचना में process करता है कोई भी data होता है उसको सूचना में process करता है उसको फिर भेजता है next data और सूचना को store करना किसका काम है computer का न की मेरा भी सूचना का visualization भी करता है सूचना का visualization मैं इस diagram से आपको कुछ समझाना चाहूँगा निरदेश that means memory जैसे कि input जो होते है पहले input जाता है process होता है CPU में यह आपको मैं बता रहा हूँ diagram के मताबिक output जो हम लोग को मिलता है या तो soft copy monitor पर मिलता है या फिर hard copy printer से मिलता है output दो form में होते हैं या तो monitor पर soft copy मिलेगा या फिर आपका hard copy hard copy उसे काते हैं जिसे हम छूँ सकते हैं जैसे print out निकलवाना को जेरोक्स कर रहे हैं उसका monitor यानि soft copy उसे काते हैं जो आप जैसे की whatsapp में आपका कुछ है या phone में documents है या फिर monitor पर कुछ documents दीख रहा है then the वो soft documents ठीक है soft copy चले तो input हम लोग क्या सिसी करते हैं या तो data input होता है CPU में या फिर keyboard की सहायता से हम लोग कुछ टप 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 लिखते हैं तो वो process करके वो output देता है तब हम लोग को screen पे दिखते हैं जासे कि हम लोग typing करते हैं on a monitor with the help of computer ये keyboard तो कुछ typing करते हैं दिन आपको show होता है soft वो कुछ भी writing show करता है तो वो soft copy हो गया चले चलते हैं हम लोग एक भी आपका प्रस्न नहीं चुटेगा सारे प्रस्न को लिया गया seven class होगा बहुत ही बैधरिन class होगा ECS ECS का full form क्या होता है ECS में बैंको के लेन दिन में ये ECS का कारी होता है इसका full form क्या होता है electronic clearing service electronic clearing service क्या होता है electronic clearing service next computer के घठक कितने होता है घठक तो तीन घठक होता है computer components घठक करने का मतलब that's the type of components of the computer क्या चीश लता है hardware, software, data hardware, software, data hardware किसे कहते हैं जिसे हम छूँ सकते हैं, software जिसे हम छूँना सकते हैं सिर्फ देख सकते हैं, जैसे कि WhatsApp, Instagram, Facebook में हम लोग क्या देखते हैं, app देखते हैं, that's the software, data, जो data होता है, कोई भी data होता है, जिसे देख और छूँ सकते हैं, जैसे keyboard हो गया, hardware कहते हैं, देख और छूँ सकते हैं, input data, mouse, monitor, परफिकेटर, CPU, हार्ड कोपी, हार्ड ड्राइब, मदर बोड प्रोसेशर अभी हम लोग यह सब देखते हैं चले, next Software, प्रोग्राम के समूहों को Software काते हैं और यहीं सब प्रस्न पूछता है कि प्रोग्राम के समूहों को क्या कहा जाता है software everyday hardware computer का सरीर है कया software computer की आत्मा computer की आत्मा क्या है आपका ये प्रस्पना पूछ देगा economist computer की आत्मा क्या है software hardware की computer का सरीर क्या है so hardware can change data क्या होता है data कैसे हम यह डालते हैं dan process कैसे करता है तो keyboard या mouse की सायता से CPU में डाला तक प्रियोग प्राप्ती जो कारें कंप्यूटर पर करते हैं जानकारी कंप्यूटर में इस्टोर हो फिर से निकालने के लिए RAM से क्या करते कॉल करके CPU द्वारा वापस लाया जाता है यह सब चीज आप ध्यान देंगे और आपको यहां जो मिलेंगे न टोटल कंप्यूटरे के बारे में है देखिए 40 पेज यहां है न चालिस पेज एक अदम टोटल कंप्यूटरे के बारे में पढ़ा दिया गया भाई तो वीडियो को टोटल अच्छे से देखिए न तो आपका एक भी कंप्यूटर का यह जो है क्वेस्टन नहीं छूटेगा 20 में 20 आप मार के आईएगा आपको ध्यान से थोड़ा सा ऐसो 4-5 घंटे ध्यान देदने है साथ क्लास में कंप्यूटर ज सबसे जो कंप्यूट होता है ग्रीक भासा है जो कंप्यूट का जो अर्थ होता है गनना करना यानि कि शंगनक होता है इसका अभी कलित्र भीकाते हैं अगर आप से प्रस्ने पूछे कि अभी कलित्र को क्या नाम से जाना जाता है तो यह कंप्यूटर का ही हिंदी नाम अभी बार यह बता दिया कि पहले मैं keyboard से input data करता हूं फिर cpu प्रोसेस करता है फिर monitor पर दिखाता है यह आप याद रखेंगे यह आपको language में पूछेगा electronic विदी से data का visualization करना होता है next computer के विश्रिष्टा क्या है तो गती कितनी होती है भाई computer के विश्रिष्टा देख लेते हैं हम लोग computer गती किस सीज में मापे जाती है hertz में nanosecond गनना करती है ठीक है computer कर सकता है ठीक है एक सेकेंड में कितने लाग यह सब पुछता है प्रशन है तो आपके एक भी पॉइंट फालतो नहीं दिया गया है एक सेकेंड में 10 लाग data process कर सकता है mips million instructions per second million instructions per second automatic होता है mips का फुलपॉम million instructions per second होते है यहीं automatic यानि कि आदेश देने का कारी करते हैं उसको automatic तुरूटी रहित जो कारी करते हैं यह computer तुरूटी रहित यह विशिश्ता है जो होता है permanent storage जैसे memory होता है disk होते हैं विसाल भंदारन चमता large scale जो storage capacity होती है जो external hardix and floppy disk होते हैं and internal storage में memory, main memory होता है internal storage में क्या होता है main memory होता है and external में hardix and floppy disk होता है चलिए next point क्यों चलते हम लोग अपका जो है आंत्रिक शंग्रहन कहने का मतलब आंत्रिक internal storage क्या क्या होता है RAM and ROM होता है रेम रॉम का random read only memory होता है और रेम का जो full pump होता है random access memory होता है और मैं बात बताता हूँ कि operating system OS upload होते हैं यह data store नहीं करते हैं रॉम power self यानि कि देखे इसका जो काम क्या होता है power on self test के लिए apply किया जाता है ठीक है चलिए रेम रॉम के बारे हम लोग आगे बहुत भेस्तरी ठंग से पढ़ेंगे fast retrieval यानि कि भंडारित सूचना को तिब्र गती प्राप्त करता है कुन random access memory यह क्या होता है मतलब कितना जिबी इंटर्नल मेमरी है 8 जिबी का है बहुत अच्छा है 16 जिबी का है 108 जिबी का है राम होता है 108 जिबी 256 जिबी 512 जिबी इस प्रकार से आपका राम आते हैं और जैसे 8 जिबी है 12 जिबी यह सब राम होते हैं तो इंटर्नल मेमरी जो होता है वो क्या करता है रांडूम एक्सेस मेमरी मधर बड़ पर लगी रहती है सीपी उसे जुड़ा होता है प्रोसेस का कारी यही राम करता है इसलिए और इंटर्नल मेमरी होता है next quick decision यह जो decision लेता है computer quick decision तुरंत वाला लेता है फेस्बूक गेम्स एक्स्टनल सीट अधर्वाइज एक्सेक्टर रेपिटेशन बार बार समान विश्वशनियता और तिवरता से होती है यह मतलब कि repetition नहीं करता है विश्वास होता है इस पे और गोपनियता user accounts and program hardics and the files रखता है अगर आप password लगा के रखे तो next चलिए note है आपका कि भारत में प्रथम computer 16 अगस्ट 1986 को बंगलूरू प्रधान डाक घर में यह प्रथम बार आई थी पूर्ण computer क्रित डाक घर सबसे पहले का होई थी नई डेली में होई थी फॉर्ष्ट स्टार्टिंग नए भारत में प्रथम बार computer के आगमन जो यानि की फ्राप्त हुआ था बंगलूरू के डाक घर में 16 अगस्ट 1986 को हुआ था चलिए इसी प्रकार से हम लोग और भी notes नहीं होती है मनुष्य की तरह तो यह बात आप ध्यान देंगे that's the machine and the मनुष्य माइंड जो होता है मनुष्य माइंड होता है next expensive होता है and the virus का खत्रा जैसे की malicious programs होते हैं antivirus उसमें software डालते हैं तब वो खतम कर सकता है विदूद पर निरभरता होती है monitor set laptop नहीं होते है portable device जैसे और चलिए application of the computer यह सब क्या है data processing जन्गनना संख्या को यह सब करते हैं exchange of the information सूचना का आधान परदान होता है computer laptop से यह सभी लोग जानते है data हो गया PDF हो गया कुछ भी हम transfer कर सकते है सूचना का राजमर्ग है एजूकेशन में भी बहुत अच्छी भूमी का यह निभाई है computer यही चलते हैं वैज्ञानिक अनुसंधान में जो क्रांती लाया है computers ATM का जो full form होता है अब आपको आगे चलेंगे आगे दम बहतरीन आपको नोट्स मिलने वाले हैं यह सब तो मैं विशिष्टा बता रहे हूं कहां कहां यूज होता है computer का यह हम लोग खुद जानते हैं इसलिए मैं इसको स्पीडली पार कर रहा हूं तो चिकित साथ सीटी एन अल्टरसाउंड वगरा वगरा आजकल जितने सारे होते सारे computer की साहता हो से ग्रहों उपकर हो जैसे चंद्रियान 3 लांच हुआ भी तो सारी क्या सारे computer का है भाई सारा computer भाई इतना कि एक महीना बाद उतना चकर काठन आदमी जब करता है वैसा सोचता है तभी computer सोच पाता है जैसे मनोरंजन के लिए cinema television वीडियो गेम्स मोबाइल फोन्स साही यूज करते हैं हां तो चली computer साक्षारता दिवस हम लोग मनाते हैं तो देखिए computer साक्षारता दिवस जो है दो दिसंबर को मनाया जाता है हर हर क्या computer में PhD करने वाले व्यक्ति प्रशन जो परसन थे वह कौन थे भाई तो राज रडड़ी जी थे भारत का supercomputer परम सीरीज किसने बनाया बिजे भासकर के द्वारा बनाया गया और यह सीडे कंपनी सीडे कहा है कंपिंग सेक्षान में कमेंट करेंगे आपको मैं बताओंगा कि सी सारे बताएंगे ठीक है मुबाइल चैब सारे चीज़ अभी बताने वाले हैं लैप्चॉप कीबोर्ड सारे चीज़ आप अभी जानेंगे कंप्यूटर शाक्षारता जो है कारी शमता बहुत अधिक होती है एंड यूजर किसे कहते हैं यह सब देखें कंप्यूटर में वि विशेज सगी नहीं है विशेज ग्यान नहीं है लेकिन कंप्यूटर का लाब उठाता है उसको क्या बहुत हैं एंड यूजर काते हैं डिजिटल डिवाइड किसे कहते हैं तो देखें डिजिटल डिवाइड हम लोग पढ़ते हैं बहुत लोग के पास डिजिटल डिवाइ इंटरनेट का सेवा उब्योग करते हैं लोग कितने लोग मातर 47 परसेंट और खास कर विश्व में 47 परसेंट है और भारत में 30 परसेंट सोच लो भाई भारत में 30 परसेंट लोग करते हैं और जिसमें संख्या के अधार पर अगर इंटरनेट यूज सबसे जादा अगर कोई क और उसके बाद 2 अस्थान पर भारत है ठीक है भारत में पहला भारतिये सांखी की शंस्थान नहीं करता है तो कलकत्ता में है ठीक है नेच्ट आर्थपुर्ण धंग से विवस्थित या प्रस्तुत किये गए डाटा को क्या कहते हैं सूचना कहते हैं नॉन नुमेरिक डाटा का उधारन क्या है? करमचारी का पता, इसा प्रस्ट पूछता है, कम्पूटर डाटा को मैन्यो पुलेट करता है, कौन सीज? प्रोसेशिंग, कम्पूटर प्रोसेश द्वारा, इंफोर्मेशन में परिवर्तित करता है, डाटा को, मतलब जो का समाप्थ हुआ अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट कंप्यूटर देख लिजिए एक तम कंप्यूटर का उद्भव विकास कैसे हुआ था सारी क्लास करेंगे आज हम लोग देश का प्रथम साक्षर जीला कौन सा है मल्लंपूर केरल देश का प्रसंद कंप्यूटर साक्षर ज आप रटेंगे कम से कम जो भी आपको इस नोट में फुल फॉर्म मिलेंगा आप उसको क्या करने होंगे आपको आप पाउस करिएगा विडियो को और आपको तीन बार रटने हैं आप एक्जाम में एक भी फुल फॉर्म गलत नहीं होगा क्योंकि इसमें अत्यादिक फुल नहीं दिया क्योंकि इसमें टोटली जो पढ़ाया गया है उसमें फुल फॉर्म बता दिया गया है तो केड का फॉल फॉर्म है कंप्यूटर एड़िजाइन कंप्यूटर एड़िजाइन वाइल वर्ल्ड वाइब का जो अविश्कारक है टीम यह हम लोग बच्पन से ऑब चोट एगा चलि यह अविश्कार का उद्भर और हम लोग विकास देखते हैं और यह आपका कंप्यूटर के इंट्रबरक्शन में ही है दिखना चलिए अब एकरस कैसा होता था तो इस प्रकार से डब्बबा होता था हम लोग ये बच्वण में खेले हैं। उप्योग जोड़ना और घटाना होता था, ठीक है, जो नीचे वाला जो लाइन होता है उस अर्थ काते हैं और उपर वाला जो रहता है उसको हैबन काते ह याद रहे ये बात क्योंकि ये पूछ देता है पास्कलाइन पास्कलाइन कम्प्यूटर जो है ब्लेज पास्कल के द्वारा आविश्कार किया गया था कब ये 1642 में 1642 में एडिंग मशीन इसको कहते है यानि कि पास्कलाइन को क्या कहते है है पास्कलाइन को एडिंग मशीन कहा जाता है या फिर एडिटिंग यहां देखिए थे 2222 2222 2222 इसे याद रखेंगे, तो 2222 याए 822 is we made difference engine का Charles webees के द्वारा आविश्कार किया गया analytical engine analytical engine का आविश्कार किस किया, तो 4225 जी किये थे लेकिन यह 842 में किये थे Charles webees difference engine का आविश्कार 842 22 में किये, और यही analytical engine का इन्होंने 842 में किया चलिए next चलते हैं आपका interesting तो आपका यहां से लगेगा ठीक है? पंच काड का जो है अविसकार किसने किया था? हर्मन होले रित बहुत बार परसन पूछ दिया है भई पंच काड का जो यह आपका यह हुआ था पंच काड का अविसकार किसने किया था हर्मन होले रित हर्मन होले रित और यह जो आपका है हर्मन होले रित इसमें पंच काड जो है पंच द्वारा छेद बनाकर डाटा और प्रोग्राम को स्टोर किया जाता है कपड़ा बुन्ने की मसीन और टेक्स्टाइल उद्योग में ये पंचकार्ट का परियोग किया जाता है और ये पंचकार्ट का कहा कहा परियोग होता है कपड़ा बुन्ने की मसीन और टेक्स्टाइल उद्योग में पंच कार्ड में होता है एक होल किया जाता है ठीक है और इसमें डाटा को संचार किया जाता है मतलब की स्टोर किया जाता है ठीक है लेडी एडा अगोस्टा चलिए लेडी एडा अगोस्टा के बारे में पढ़ लेते हैं एनलेटिकल इंजन जो चार्ल्स वेवेज के द्वार यह अपने पिता जी के, याणि के गुरू भी थे, पिता भी थे, लेडी एडा अगोस्टा जो है, चाल्स बेबेस के द्वारा बनाये गया, कंप्यूटर में इन्होंने पहला प्रोग्राम डाला था, ठीक है, चले, और गुरू जो है, इनके लेडी एडा अगोस्टा के, चा लग और जो जो स्टूडेंट्स यह पीडियव खरीच चुके हैं क्योंकि यह बैच जो लॉंच हुए दो तिन हुआ है बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसे पर्चेज किया है धन्यवाद इसके लिए क्योंकि धन्यवाद नहीं अगर आप खरीते हैं तो आपका एक भी प्र इसके निर्मान कराया गया था तो सेंसर स्टैबलर का जो है निर्मान हर्मन होले रीत के द्वारा किया था ऐसे कंप्यूटर बताएं मार्क वण का अविसकार किसी ने किया था IBM के द्वारा किया गया था IBM का full form क्या होता है International Business Machine International Business Machine आपको तीन बार बोलना है कोई भी full form मिले International Business Machine ये जो निर्मान कारी हो था 1937 से 1924 तक चला था Mark 1 का और ये Harvard आइकन में हुआ था प्रथम पूर्ण स्वचालित विदुत यांतरिक गन्ना ये था विदुत यांतरिक गन्ना मशीन प्रथम पूर्ण स्वचालित अपने से ठीक है पूर्ण स्वचालित विदुत यांतरिक गन्ना मशीन था ये Mark 1 जो कि IBM के द्वारा 1937 से 1924 के बीच में बनाया गया नेक्स एबीसी ABC ये वग्यानी का नाम है ठीक है तो ABC जो है वग्यानी का नाम है और वग्यानी का नाम क्या है Atena Soft Berry Computers Atena Soft Berry Computer John Atena Soft और Clifford Berry के द्वारा निर्मान किया गया था 1949 से भी में पहला Electronic Digital Computer था संसार का पहला Electronic Digital Computer यह कौन सा है भई ABC ABC का फुलपर्म एटनासॉप बेरी एंड कंप्यूटर एटनासॉप और जो बेरी है यह जॉन एटनासॉप और क्लिफोर्ड बेरी यह बेग्ञानी का नाम है जो 1949 में इन्होंने बनाया था और एबीसी कंप्यूटर जो है पहला एलेक्ट्रोनिक डिजिटल कंप्यूटर नेक्स चलिए अगले कंप्यूटर की ओर हम लोग पढ़ते हैं ठीक है एनियक कंप्यूटर एनियक का सबसे पहले फुल फॉर्म आप देखें फुल फॉर्म याद करने का तीन बार रटिये और दो बार लिखिए जाम में कभी गलत नहीं होगा या तो आख तीन बार लिख लीजे या तो तीन बार बोल लीजे नहीं गलत होगा भाई एनियक तो एनियक का फूल फूर मतलाइए फोर एलेक्ट्रोनिक एन फोर नुमयरिकल्स एन फोर नुमयरिकल्स इसका जो अभिस्कार किये ते जेपी एकर्ट के दौरा किया गया था जेपी record एं जोन मुठली के द्वारा या computer का निर्मान कराया गया था किसके द्वारा जो आविस्कार जो किये थे जी प firefighters में जोन मुठली दोनुं मिलकर किये थे प्रफम और क्या है प्रफम electronic computer है यह प्रफम ink Ordance glass machine engineering computer और दूसरा पॉइंट है binary number system पर वर्क करने वाला यह पर्थम computer है चलिए IDVAC IDVAC computer के बारे पढ़ लेते हैं हम लोग इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं मिलेगा IDVAC IDVAC का सबसे पहले full form मैं बता दूँ Electronic Discrette Variable Automatic Computer Discrette Electronic Discrette Variable Automatic Computer इससे यह जो है IDVAC का निर्मान जो किये थे one newman के द्वारा हुआ था stored program concept इसमें आया था प्रथम बार की store कर सकता है program को binary stored हो सकता है 0, 1 और 0 इसकी अविसकारक अभी मैंने तुरंद बताया था कौन है जल्दी बताया है कमेंट सक्सर में UNIWAC UNIWAC के बारे में पढ़ते हैं computer UNIWAC के बारे में है तो Universal Automatic Computer इसका full form है Universal Automatic Computer पहला digital computer है पहला digital computer कोन सा है संसार का तो UNIWAC है संसार का पहला digital computer कोन सा है UNIWAC प्रथम वैपारी computer कोन सा है अगर प्रथम वैपारी computer पूछे तो UNIWAC 1 है याद रखेंगे प्रथम वैपारी computer अगर पूछे तो आपका UNIWAC 1 हो जाएगा और यहीं प्रथम Digital Computer पूछे तो Univac होगा चलिए, नेक्स्ट में है, पॉइंट है 1954 में GEC के द्वारा यहाँ निर्मान कराया गया था GEC मतलब General Electric Corporation यहाँ एक संस्था है, ठीक है, कमपनी है जिसके द्वारा निर्मान कराया गया कब निर्मान कराया गया, 1956 इस वी में Univac का GEC के द्वारा, GEC का फुल्पूम क्या होता है General Electronic Corporation माइक्रो प्रोसेसर के बारे में पढ़ लेते हैं भाई माइक्रो प्रोसेसर एक भी प्रस्न नहीं शूटने माला है, पक्का वादा है Microprocessor तो ये CPU में प्रोसेसर लगा हुआ रहता है और ये प्रथम बार Intel Company के द्वारा 1970 में बनाया गया था इसी में Microprocessor भी लगाया रहता है 4th generation के computer में यह Microprocessor का उप्योग किया गया है और प्रथम जो था Microprocessor Intel 4004 था जो 4 बीट Microprocessor का था पहला अगर Microprocessor का बात करें तो Intel 4004 जो आपका Intel Company के द्वारा 1970 में बनाया गया था और 4 बीट Microprocessor इसमें प्रोसेस था ठीक है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका यहां Apple 2 Microprocomputer इसका जो है 1970 में आविस्कार किया गया था प्रथम विवसाइक याने की Business Microprocomputer था प्रथम Business Microprocomputer एपल 2 नेक्स आइबी एम के बारे में चलिए पढ़ते हैं आइबी एम इंटरनेशनल बिजनेस मनी कंप्यूटर का वर्गी करन कितने भागों में किया गया है? तो वर्गी करन ऐसे है तीन भागों में Hardware के अधार पर कारिपदती के अधार पर और Akaar और Mainframe के अधार पर जैसे कि Hardware के अधार पर पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, और पाचवी ये PID के बारे में बता है और कारिपदती के बारे में Analog Digital Hybrid सारे चीज आपको मैं बताने वाल हूँ अकार जो है अकार और मेन फ्रेम के अधार पर मेन फ्रेम मीनी कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर यह हम लोग को चार कंप्यूटर पढ़ने हैं यह सब सारे चीज अभी हम लोग कंप्यूटर के वरगी करन में प को पढ़ना है यह फर्स्ट पीड़ी के बारे में पहले यह पढ़ेंगे फिर यह पढ़ेंगे फिर हम लोग यह पढ़ेंगे बस आपका यह कंप्यूटर का इंट्रडक्शन समाप्द हो जाएगा अभी बहुत है भाई देखिए यहां यहां है 40 पेज है अभी हम पूच देता है निर्वात च्यूब का यह कंप्योटर में उपयोग किया गया था मसीनी लैंग्वेज का उपयोग किया था बाइनरी लैंग्वेज का परियोग किया था गरती और गर्णा के लिए मेली सकेंड में होता था ठीक है पंच का उपयोग किया गया स्टोरेज के लि ठीक है चलिए आपको मैं बता दूँ कि IBM Mark 1 जो है का निर्मान जो है 1952 में Dr. Price Hopper के द्वारा किया गया था Next Assembly भासा का अविसकार इसमें किया गया यूज जो है दूसरी पीड़ी के कम्प्यूटर में यह हुआ ठीक है Assembly भासा का Next Second Generation of the Computer यह इसका जो कारिक जो काल था 1955 से 64 था ठीक है 1955 से 64 थक ठीक है 1955 से 64 थक चलिए चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट किर चलते हैं निर्वात थ्यूब के जगह पर इसमें क्या चीज़ का उप्यूग किया गया है ट्रांजिस्टर का ठीक है निर्वात थ्यूब के जगह पर Second Generation के कम्प्यूटर में यह 1955 से 64 यह आप बहुत याद रख लेंगे यह बहुत जरूरी है आपका यह जरूरी है कोट का परियोग किया गया है भंडारन के लिए जो है आपका यानि के स्टोरेज के लिए मैगनेटिक टेप और मैगनेटिक डिस्क का उप्यूग किया गया है Second Generation कम्प्यूटर में प्रोसेस गती उसमें मिली था इसमें Micro है यहीं website अथा उप्योग का बाग करें तो यह बहुत बैच उप्रेटरन सिस्टम है जैसे की Second Generation के कम्प्यूटर का उदारन है केवल इसमें विकास हुआ था उप्योग नहीं हुआ था कोबल, फोटरोन, HLL इसमें केवल विकास हुआ था यहीं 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 हुआ है चलिए तीसरी कम्प्यूटर के पीड़ी में देख लेते हैं उससे पहले क्या है ट्रांजिस्टर का आविस्कार जो है 1947 में किया गया था किसके द्वारा बेल लेबोरेटरीज में जोन बार्डिन, विल्यम साकले और वाल्टर बेटन के द्वारा सिलिकन जो है और जर्मेनियम के द्वारा बना होता है एंटीब्र स्विचिंग डिवाइस होते हैं तीसरी पीड़ी के कम्प्यूटर के बारे में पढ़ लेते हैं 1964 से 1975 त्रांजिस्टर के जगह पर IC आप यह हो गया इस्तार मार्क जिसको दे रहा है उसे रट लीजिएगा आइसी ट्रांजिस्टर के जगह पहला तो हुआ था आपका वैक्यूट्यूब का प्रियोग किया गया था दूसरा वैक्यूट्यूब के जगह पर ट्रांजिस्टर का ट्रांजिस्टर का और तीसरा ट्रांजिस्टर के जगह पर IC का परियोग किया गया ठीक है IC का परियोग किया गया ठीक है तो IC का फुल फॉम क्या होता है और IC का अभिस्कार कोन किये थे जल्द बताएंगे तो देखिए यह ट्रांजिस्टर के जगह पे IC याने इंटिग्रेटेड़ सर्किट इसका फुल फॉर्म होता है नेम जो है इसका स्मॉल स्केल एस एस आई है इंटिग्रेट़ आईशी का जो टोटल फुल नेम है आपका SSI याने की स्मॉल स्केल इंटिग्रेशन है यहीं देखिए इंपूट और आउटपूट का उप्योग किया गया तिसरी पुड़ी कम्प्यूटर में मैगनेटिक टेप और डिस्क भंडारन छमता में ब्रीधी हुआ है यह उप्योग होता है यहां ब्रीधी हुआ है रैम का प्रियोग हुआ है नैनो सकेंड मिली माइक्रो नैनो बरते जारा देख रहे हैं मिली माइक्रो नैनो फर्स्ट में मिली दूसरा में माइक्रो तिसरा में नैनो देखिए पास्कल यानि बेशिक के इसमें यूज किया गया हार्डवेर और सॉप्टवेर का भी विकास किया गया और 1965 में DEC यानि कि Digital Equipment of the Corporation यानि कि Digital Equipment Corporation का यहां उप्यों किया गया PDA जैसे कि आपका PD8 प्रथम वेबसाइक कंप्यूटर का विकास किया गया यहीं चलते हैं Integrated Circuit का जो है निर्मान किसने किसके द्वारा जैक किलवी के द्वारा किया गया ठीक है यह आइसी होता है Micro Electronic यह बात आप सब ध्याने केंगे और Silicon जो होता है Silicon और Germanium का यह बना होता है ठीक है कि नेक्स चलिए कि चौंथी PD की कंप्यूटर में देखते हैं फूर्थ जेनरेशन अप्प्यूटर का उप्योग जो है इंटेल 4004 में उप्योग हुआ है इसमें Micro Processor का उप्योग हुआ है नेक्स जैसे कि LSI and a large scale integration very large scale integration गती गन्ना में Pico Second हो गया है मेली नैनो, Micro, Pico 1 Pico is equal to Pico Second is equal to 10 to the minus 12 seconds यह सब आपको अत्यान छोटा हाथ है Multitasking इसमें परियोग किया गया है Microprocessor का विकास हुआ है इसमें, जैसे Microprocessor का विकास कोन किये है M.E.Hop ने किया है 1971 इसमें और इसी व्यक्तिकत जो है Personal Computer का उप्योग किया गया इससे ही बना है, विकास हुआ है RAM का परियोग हुआ है इसमे LAN और WAN का विकास भी हुआ है C भासा का विकास किसने किया है तो USA के Dennis Ritchie C यानि कोबल भासा जो होता है C भासा का C भासा ही प्रस्न पूछता है तो C भासा का विकास किसने किया USA के Dennis Ritchie ने 1972 में किया था C भासा यानि कि General Process Programming Language C भासा कहने का मतलब की General Process Programming Language ठीक है यही चलते हैं 5th generation के computer में 5th परी computer जो 1989 से अब तक है ULSI and SLSI का प्रियोग किया गया जैसे कि ULSI का full form होता है Ultra Large Scale Integration and SLSI का Super Large Scale Integration Microprocessor का विकास है सिख्चा मनोजन में भरपूर मात्रा इसमें दिया गया है Networking के छेतर में Internet, Email, www, World Wide Wave सारे इसमें उपस्तित है अवाज को पहचानने और भणडारन के विकास है तो Optical Disk का निमान किया गया है CD, DVD, Blu-ray, Desk सारे चीज का यहां प्रयूग किया गया है Criterium ज्यान चमता में डालने का प्रियास जैसे की Robot वेगेरा Magnetic Bulb जो हता है Bubble, Memory, भंडारन चमता है PC को प्रतेक छेतर से जोड़ना आलू के Chips के आकार का होता है क्या चीज? यह आलू के Chips के आकार का होता है यह I.C. यानि Integrated Chip का नाम तो इसलिए दिया गया है Chips के नाम पर ही Chip का नाम पकड़ा गया है अगले PD के Computer कोन कोन से है जैसे की Nano Computer है Nano Computer जो ब्यास जिसका 1 Nanometer होता 10 to the power 10 माइनस 9 meter अब इसकार का संग्रशना का आयोग है Quantum Computer है बहुत सारे हैं जो यह क्या करेगा विदुत किर्णों से उर्जा Electron के उपस्थित के कारण होते हैं यहीं चलते हैं आपके तेक लेते हैं Electron अपने कक्ष में तेजी से भ्रह्मन करने में तिवरी होता है मानो मस्तिक से तेज कारे करता है Computer Computer के पदार्थ या Quantum के सिधार पकारे करता है Computer के पदार्थ जो है Quantum सिधान्त पर काम करता है यह बात आप याद रखेंगे और यह सब अगले पिण के कंप्यूटर है तेक है आने वाला समाने कंप्यूटर में Memory को bit मापा जाता है Qbit याने कि Qbit Qbit quantum Bit से Qbit से मापा जाता है यह he quantum computer में मेमरी को किस से मापता है Bit से लेकिन quantum computer में Qbit से मापा जाता है टिक है DNA computer यह जो computer है आने वाला अगले पिण ही का यह सब computer के बारे में बता रहा हूं DNA तता protein का परियोग कर डाटा का यह संग्रक्षित और प्रोसेस कराया गया और बायो कंप्यूटर काते हैं इसको DNA कंप्यूटर को एंद अधार पर तीन प्रकार के कंप्यूटर होता है जो हम लोग को एनालोग कंप्यूटर यह सब पढ़ना था तो एनालोग कंप्यूटर जिसकी गती एकदम धीमी होती है सधारन घड़ी एक जैसे की एक सधारन घड़ी वहां का जो गती का मीटर होता है यह कंप्यूटर ही है एनालोग कंप्यूटर ठीक है संकेत पर चलना hybrid computer क्या होता है analog plus digital को अगर समिश्रन करते हैं मिलाते हैं तो उसको हम लोग hybrid computer करते हैं जैसे input और output analog को संकेत उपयोग कराना गनना एवं processing करना जैसे कि उपयोग इसका कहा अस्पताल रक्षा चेत्र में यह hybrid computer का उपयोग किया जाता है चली next हम लोग पढ़ते हैं आपका है next classification based on the size and work कारे और कारे के अधार पर वर्गी करना जो है mainframe computer, mini computer, micro computer, super computer, personal computer में क्या क्या आते हैं यह चली देख लेते हैं notebook, netbook, tablet, laptop, workstation, pomptop यह सब आप याद रखेंगे mainframe computer जो होते हैं क्या होते हैं dump terminal के माध्यम से mainframe computer से जोड़ना कहलाता है multi user computer होता है mainframe computer 32 या 64 big micro processor का परियोग किया जाता है इसमें time sharing होता है multi programming होता है यह operating system का परियोग होता है time sharing and multi processing उपयोग होता है जैसे कि बड़ी companyों में bank, railway, action इस प्रकार से mini computer क्या होता है mini computer जो होता है 1965 में DEC के द्वारे digital equipment corporation के द्वारे किया गया है संग्रहन चमता और गती अधिक होती है यात्री आरक्षन बड़ी office company में इसका वर्क होता है mini computer का यहीं चलते हैं embedded computer होते हैं जो जैसे कि टेलिविजन, washing machine, microwave, car में यह सब में यूज होता है micro computer क्या होता है 1970 में CPU उपयोग हुआ था ठीक है micro computer का next है micro computer 1970 में CPU के उपयोग द्वारा IBM company जो था के द्वारा यह विकास किया गया है micro computer का 8, 16, 32 या फिर 64 bit microprocessor का इसमें परियोग किया गया है भारत का silicon valley किसे कहा जाता है बंगलोरु को computer के निर्मान में अगरनी होने के कारण इसे इसलिए silicon valley कहा जाता है भारत का computer में जो होता है उपयोग होता है घर, office, विद्धाले, वैपार सारे में प्रेशनल कंप्यूटर जैसे कि desktop computer, micro computer का विकास हुआ था इसमें प्रेशनल कंप्यूटर का 1981 में microprocessor 8008 का परियोग किया गया है यह प्रेशनल कंप्यूटर में PCXT, इसका जो full form होता है PCXT, Personal Computer Extended Technology इस प्रकार से आप पढ़ेंगे PC80 का full form क्या होता है and microprocessor 8008 का जो नाम दिया गया क्या दिया गया? इसमें microprocessor 8008 का परियोग किया गया किसमें? प्रेशनल कंप्यूटर में और यह microprocessor 8008 का नाम क्या दिया गया? PCXT, Personal Computer Extended Technology इसका नाम दिया गया, लेकिन यहाँ microprocessor 8286 यानि कि 8286 का जो नाम दिया गया, वो PC80 दिया गया जो 1984 में इसका आविस्कार किया गया था जो PC80 का full form क्या होता है? Personal Computer Advanced Technology वर्तमान में अभी हम लोग का यही चल रहा है और देखिए microprocessor 8088 का जो है नाम क्या दिया गया? PCXT और यही 8286 8286 का 8286 8286 यह जो microprocessor है इसका नाम क्या दिया गया? PC80 यह चलते हैं, वर्क स्टेशन क्या होता है? तो अधिक प्रोग्रामी प्रोसेसिंग चमता होती है विशाल भंधारन, बेहतर डिस्पले होता है भवन निर्मान, वैज्ञानिक, इंजिनियर का उप्योग के जाता है अब चलिए notebook, computer and laptop तो briefcase में रहकर कहीं भी इसको ले जा सकते है notebook को laptop के बारे में चलिए पढ़ते हैं उसमें भी lithium-ion battery का ही प्रयोग किया गया है इंटरनेट जैसे की wifi, bluetooth की साहता से notebook, notebook या उत्पती, internet तथा notebook सब्द से मिले होते हैं internet से जुड़ने www पर suffering, email भेजते हैं and social media का प्रयोग होता है चलिए next हम लोग पढ़ते हैं tablet, यानि कि अब हम लोग पढ़ते हैं tablet computer के बारे में एक छोटा computer होता है, input के लिए stylus या फिर pen touch screen का प्रयोग किया जाए stylus, do you know about it, यह virtual on screen keyboard होता है I think input जो होता है, stylus का प्रयोग जैसे कि एक pen stylus आपने S-Pen देखा होगा, ठीक है S-Pen जो अभी S20 Ultra में दिया गया है, आपका Samsung phone में, बहुत सार जैसे कि Note 8 में हो गया Note 10 में हो गया, जितने भी Note series के phone है, उसमें मिलता है and S21 Ultra से I think start है, यह S20 से आपका S-Pen start है तो hand held computer का भी कहा जाता है, hand held computer अगर कहा जाता है कि इसको tablet computer को next, Apple company के द्वारा iPad का उधारन दिया गया है Pom tab क्या होता है, बहुत छोटा computer होता है, mini laptop होता है, अवास द्वारा input होता है PDA ही होता है, यानि कि personal digital assistant होता है, छोटा computer होता है smartphone क्या होता है, input के लिए इसमें touch screen का परयोग किया जाता है smartphone जैसे tablet, PPA और hand held device होते हैं और यह PDA जो है, इसका उधारन है, mini laptop का PDA ठीक है, चले, next computer के चलते हैं, super computer के बारें बढ़ते हैं तो विश्व के सरवाधिक तेज computer जो है, यह super computer है, विश्व के, processing शक्ती अत्यधिक होती है, विशाल भंडारन समता होते हैं 1000 processor को एक साथ समांतर करम में जोड़कर multiprocessing करते हैं processing speed की गर्ना flops के द्वारा होते हैं, super computer में processing speed की गर्ना किसीज की द्वारा होती है, flops के द्वारा floating and flops का the full form होता है, floating point operation per second, floating point operation per second, floating point operation per second, यहीं चली, वर्तमान में जो होती हैं, यह super computer, SC याने के super computer यहां लिखा गया है, ठीक है, super computer के गती कितने होती है, petaflops होती है, एक petaflops में 10 to the power 15 flops होते हैं, विश्वो में प्रथम super computer के निर्मान किसी ने किया था, क्रे research company के द्वारा हुआ है, कौन सा, क्रे research company के द्वारा किया गया है, क्रे research company के द्वारा किया गया है, और वो साइमर क्रे के द्वारा किया गया है, ठीक है, विश्वय में प्रथम super computer का निर्मान, क्रे research company के द्वारा और साइमर क्रे ने इसका किया है, सुपर कंप्योग जो है पेट्रोलियम उद्योग में तेल के भंडारन का पता लगाने में किया जाता है इसका सुपर कंप्योटर का और मौसम के पूर्वा नुमान लगाने के लिए परमानू भट्यों में सब्सक्रिक्टल प्रिक्षन करने के लिए यह सब computer का use किया जाता है और चलिए हम लोग बहुत सारे super computer के बारें पढ़ेंगे अभी जितने total है super computer in India भारत में super computer परम super computer है जो भारत का प्रथम परम super computer पूने स्रीडेक के द्वारा बनाया गया है विकास किया गया अविस्कार किया गया है और स्रीडेक का जो full form होता है Center for Development of the Advanced Computing Center for Development of Advanced Computing ठीक है चलिए अब परम 8000 का विकास कब हुआ था स्रीडेक के द्वारा ठीक है 1891 में इसका अविस्कार किया गया स्रीडेक के जो निदेशक थे उस टाइम डॉक्टर विजय भास कर थे परम पदम स्परकंप्यूटर का अविस्कार कब हुआ 2003 में किया गया गन्ना चमता एक टेरा फ्लॉक्स है एक टेरा फ्लॉक्स में 10 टू दिपामर 12 टेरा फ्लॉक्स होता है एक खरब गन्ना प्रतिसेकेंड में कर सकता है यह परम यूवाच्टू सूपरकंप्यूटर 2013 में बनाया गया सीडेक के द्वारा सबसे तेज सूपरकंप्यूटर है गन्ना चमता 500 टेरा फ्लॉक्स नेक्स चलिए, सुपरकम्प्यूटर के 5 देशों के पास उपलब्ध है ये, सुपरकम्प्यूटर, कौन-कौन सा है, अमेरिका, जपान, चीन, इजराईल और भारत, देखिए, ये नक्सा के तौर पर मैंने किया था, तो अमेरिका, जपान, चीन, इजराईल, भारत, तो फॉ अनुपम्प्यूटर के सुपरकम्प्यूटर जो है, इनका विकास मुंबई में हुआ था, बार्क कम्पनी के द्वारा, भाभा एटॉमिक रिशर्च सेंटर, बार्क का फुलफम होता है, भाभा एटॉमिक रिशर्च सेंटर, भाभा एटॉमिक रिशर्च सेंटर, भाभा का नाम है ठिक है Advanced Numerical Research and Analytics Analysis Group के दोरा ठिक है यह एक group है ठिक है Advanced Numerical Research and Analytics जो की एद्राबाद के है और पेस का विकास यहीं से हुआ था पेस सूपर computer का विकास किया गया यह फुलू सालवर नाल के द्वारा विकास किया गया है National Aeronautical Labs जो 1980 में यह बनाय गया था नेक्स आइबिम के द्वारा ब्लू डिप सुपरकंप्यूटर जो है गारी कास्परो को सतरंज में हाराया था एक सकेन में 20 करोर चाल सोच सकता है लेकिन यह ब्लू डिप कंप्यूटर गारी कास्परो को सतरंज में यह हाराया आपका क्या चीज की हाड्वेर और सौटवेर के बारे में आपका जो Ambulator में धाना सारे चीज आपको बता दिया जाएगा जो इंटोर बुअचने आपका होता है वो होटा है और होता है इसमें जालिए हम लोग टोटन सोटे परा दिया जाएगा ठीक जैसे कि input keyboard और हम लोग input का मतलब होता है डालना निवेस करना keyboard, mouse, data को हम लोग CPU में डालते हैं उसके बाद CPU प्रोसेस करके किसको देता है आपका monitor को देता है भंडारन, storage के लिए आपका CPU में register, buffer, ram, rom, storage का काम करता है फिर processing के लिए data को processing करता है फिर हम लोग output देते हैं, control करते CPU से चलिए यह सब हम लोग diagram जो है पहले ही समझ चुके हैं अब हम लोग पढ़ते हैं SWAT टेक कंप्यूटर की सबसे तेज memory जो होती है register होती है अकार में सबसे छोटा और कम data store करती है लेकिन सबसे तेज computer होती है computer के speed का क्रम देखिए computer का speed जो सबसे जादा होती है तो कैसे ह होती है तो computer में अगर हम लोग सबसे जादा तो register होते है first पर उसके बाद catchy memory उसके बाद RAM उसके बाद secondary memory जैसे कि हम लोग cd, dvd, hardx, memory card जो यूज करते हैं machine cycle किसे कहते हैं computer में instructions को process करने के लिए उस instructions को cpu में process कराना क्या कर लाता है machine cycle कर लाता है जैसे कि देखिए page, decode, execute and store यह आप याद कर लेंगे ठीक है screen shot ले लीजे next है आपका यहां computer के मुख्य भाग computer के मुख्य भाग कौन-कौन से है देखिए input है storage है आपका यह system में है mother board, cpu, primary and main memory input device में यह सब सारे चीज़ पढ़ दिया है data को process कराना, डालना, data के अनुदस प्रोग्राम स्युक्र करना, binary code में बदलना, यह सब किसका काम है, input device का काम है यह चलते है ROM, यह अस्थाई, यानि कि non-volatile memory है, अस्थाई memory है, ROM है, next system unit, teen का डबबा के जैसा होता है, motherboard होता है, जो PC भी होता है, printed, circuit, board, computer का हिर्दय किसी कहा जाता है, यही mother board को कहा जाता है, यहां जो होता है, mother board तारों का समूह होता है, यह सब आप याद रखेंगे, processing जो करता है, CPU के अंदर होता है, जैसे के Pentium, Duane Core, यह सब होते है, primary memory, RAM, ROM, intern, primary memory, secondary memory कहते हैं, कि इसको जैसे कि hardX बढ़ गाया, memory हो गया, DVD होके, यह सब, primary यानिक प्रथम memory जो होता है, RAM, ROM ही होता है, ठीक है, चलिए, अगला हम रुख पर सकते है, RAM, तो RAM का जो full form होता है, random access memory होता है, और यह दो प्रकार के होते हैं, एक dynamic DROM, एक SRAM, डायनिक मेमरी जो इसका speed कम होता है, एक SRAM, जो होता है, SRAM, static random access memory, जो बहुत ही तेज होता है, data को store करता है, ROM, data को मिटाया नहीं जाखता है, यह ROM जो होता है, टिक है, यह जो ROM होता है, जो ROM डाल दिया गया है, एक ह सौफ्टर्वेर में डाले जाता है यह अस्थाई मेंमरी होता है नोन विलाटाइल इसमें अल्टरा वॉयले ट्रेक का परियोग किये जाता है डाटा को रीड करने में पढ़ने में इति या रोम क्या होता है eletriically erisable programmable read-only memory नेक्स्ट है रैंड़म access memory में क्या होता है भाई सेमी कंडुक्टर चीप लगे होते हैं और अस्थाई memory काते है इसको RAM को ठीक है डाटा को मीटाया जा सकता है लेकिन राम के डाटा को नहीं जा सकता है, फाइनल रिजट अस्थाई तोर पे RAM में स्टोर किया जाता है, चलिए, नेक्स्ट है आपका, ROM, तो यह data को nust नहीं किया जा सकता है, यह phone में ही होता है, अगर phone है तो computer में ही होता है, computer है तो, primer memory जो होता है, register catchy RAM ROM होते हैं, जो RAM ROM होते हैं, आपका CPU में लगा होता है सबसे तेज मेमरी कौन था है रेजिस्टर एंडर कैश कैशी उसके बाद secondary memory जो होता है आपका अस्थाई रूप से संग्रहन के लिए चुमबकिय डिस्क अप्टिकल डिस्क का हाड डिक्स सारे होते हैं computer को बंद और विजली ये समाप्त होने पर भी इसमें रहते हैं CMOS chip क्या होता है то CMOS chip होता है CMOS चीप, कंप्लिमेंटरी, मेडल ऑक्साइट सेमिकंडक्टर होता है, मदर बोट पर लगा होता है, सीमोस बैटरी भी होते हैं, कंप्यूटर को बहुत दिन के बाद भी स्टार्ट करने पर, डाटा एंड टाइम सही तरीके से सेव रहते हैं, वो किस के कारण तो यह सीमोस चीप के कारण, चलिए, नेक्स्ट आपका जो है, आपका पॉइंट है, कंप्यूटर बस, मदर बोट पर धातुओं के तारों का समूँ होता है, ठीक है, मदर बोट में, कंप्यूटर बस में, कंप्यूटर बस किसे काते हैं, कंप्यूटर बस यानि के तारों का समूँ होता है, इ दाटा एवं संकेतों के computer के system को भीतर से एक अस्थान से डूसरे अस्थान तक ले जाना computer bus कहलाता है चलिए CPU system unit जो होते हैं CPU mother board में CPU की आत्मा जो है क्या है mother board है and computer bus internal bus होता है और एक external bus होता है करने को दाटा को एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक पहुचाना तो internal bus जो mother board के अंदर लगाया जाता है data को एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक परिवर्दित करना external bus में आपका hard disk को computer से जोडने के लिए SI का परियोग होता है small computer system interface next SPG bus का full prompt क्या होता है accelerated graphic port bus जो 3 VEMEO चित्रों को बनाने में होता है graphics M चल चित्र को यह ले जाने में होते है नेक्स चलते हैं हम लोग आपका यह क्या होता है internal system and bus ठीक है internal system जैसे के होता है data bus होता है address bus होता है general control bus होते हैं यह सब सारे होते है data को ले जाने के काम करता है data bus address bus जो होता है data को address को ले जाने में कारी होता है control signal को ले जाने में ये कारी करता ह cavity computer bus computer के अंदर बना मुक्य सडक highway data सुचना एक दूसरेक अस्तान पर ले जाती है cpu जो होते है आपका central processing unit and micro processor होते है ठीक है, electronic hard device में होते हैं, computer का हीरदय और मस्तिक्स कहा जाता है input को output में परवर्थित करता है, CPU और data को process करता है सभी कारियों को नियंतिरित निर्देशीत जो करता है, समानमे करता है, coordinate करता है यह CPU ही करता है, ठीक है, और यह आपको class कैसा लग रहा है, यह last class हो रहा है अच्छी तेजगती से चलेगा, central processing unit में क्या क्या होते है, control unit, register, arithmetic unit, logic unit, सारे चीज़ होते है control unit किसे कहाते है, computer CPU के अंदर पाए जाने वाले software और hardware के भी जो समनमे करता है उसको हम लोग control unit करते है, computer में नाडी तंतर का जो किसे कहा जाता है, nervous system किसे कहा जाता है यही control unit को कहा जाता है, console unit के कारी क्या होता है, input और output device तता hardware को नियंदित करना दूसरा, ALU के कारीयों को नियंदित करना, मुख्य memory से data को लाना और store डखना चलिए अगला हम लोग देखते हैं, ALU क्या होता है, तो arithmetic logic unit होता है, जो CPU का भाग होता है गनितिये एवं तारकिक करवाई की जाती है, यहीं चलते हैं ALU, ALU जो होता है, AU यानि कि arithmetic unit होता है दोनों मिलकर बने होते हैं, अंक गनितिये जैसे जोड गुना घटाव और ALU यानि कि logic unit होता है, जो बड़ा छोटा बराबर सब करता है ALU के register में store, ALU कहां होता है register, यानि कि सबसे जो तेज memory, register, cache, RAM, ROM हो ही है इसके बाद CPU में process होता है, final result register में आता है, CPU में use होता है यहें buffer किसे काते हैं, temporary storage memory यानि कि यह buffer जो होता है, RAM में use होता है ठीक है, चलिए, next आपका जो है point, BIOS का क्या होता है, BIOS, basic input output system basic input output system, इसका जो full pump होता है, यही होता है, software program होते हैं, इसमें जो होते हैं आपके ROM chip में store रहती है, BIOS computer से जोड़े computer और hardware की जाच की जाती है जैसे कि post, power on self test काते हैं, BIOS के द्वारा ही, खुद से computer on होता है, और off होता है booting कैसे करते हैं, warm booting, booting दो परकार के होते हैं, warm booting और cold booting देखे, cold booting उसे करते हैं, जो लंबे समय के बाद computer को on किया जाता है और warm booting, computer restart खुद होता है, जैसे कि हम लोग mobile को restart करते हैं, that's the warm booting computer चल रहा है, उसको हम लोग warm booting, output device जिसमें है, monitor, printer, plotter, speaker, screen, screen, image, card reader, etc और आपका ये last page है, ये सब आप point याद रखेंगे, system clock किसे काते हैं, CPU में प्रभावित करने वाले घटक कौन से, कारक कौन से जितना ज़्यादा clock होगा, उतना तेजगती से वर्क करेगा CPU, register memory, जितना ज़्यादा register लगा रहेगा, उतना अच्छा वर्क करेगा, और word length, जैसे कि 8, 16, 32 इतना बीट का प्रोसेसर computer होता है, catchy memory, third generation refresh करने के ज़रूरत नहीं होती है, इसमें CPU में RAM के बीच में लगा रहता है, तीक है, system burst, इसमें motherboard में peripheral device का परियोग होता है, जोडने के लिए होता है, समांतर गर्ना, dual core होते हैं, जिसमें multi core होते हैं, CPU की गती को बढ़ाती है, ये सब, तीक है, throughput क्या होता है, computer द्वारा निर्मित उप्योगी processing वही कलाता है, response time क्या कलाता है, एक OS खुला process, उसके तुरंत दूसरा OS खुला process करने के बाद, ये कम तेज होता है, ठीक है, response time, तो दोस्तों आपका ये जो है, आपका introduction of computer समाप्त होआ, और ये आपको कैसा class लगा, peripheral device जो है, आपका hardware है, question चलिए देखते हैं, गीगो का संबंद तुरूटी रहित कारी से है, गीगो संबंद कि निस्पादित करने में सीधे सम्मिलित होता है, प्रोसेसर, BIOS कहां ये ROM में उत्पन होती है, उत्पती होती है, एक billion cycle 30 seconds कहलाता है, गीगा हर्ट्स में, computer processor के clock दर या गती मापता है, गीगा हर्ट्स में, यहीं जब प्रोसेसर उनका उप्योग कर रहा होता है, तो प्रोग् CPU के कारे मापा जाता है, MIPs में, CPU के कारे को किसीज में मापा जाता है, million instructions per second में, गन्ना के तुलना ALU से के जाता है, तो दोस्तों, आपका यहाँ जो है, total class समाप्त हुआ, यह part 1 का, तो यह आपको class कैसा लगा, और भी इसका part 2, 7 class है total, part 2 class आने चाहिए या नहीं, आप comment section म comment करें, क्योंकि आपने अगर इतना class देख लिया ना, तो आपका एक भी नहीं बचेगा, यह जो है, अभी AD classes app पे 149 में मिल रहा है, या फिर pdf के लिए 8863, 884281 पर आप message कर सकते है, धन्यवाद watching for this video, जै हिंद, जै भारत, और ऐसा ही question, ऐसा ही class पाने के लिए AD जार्कन classes के साथ free of course जोड़ें, धन्यवाद,